Welcome to everyone for Physics Clause. Today our topic is Rules of Finding Number of Significant Figures in a given value. तो आज हमारे टापिक है Rules of Finding Number of Significant Figures. तो rule no.1, रूल no.1 ये कहता है कि All non-zero digits are significant figures. सारे जो हमारे पास non-zero's जो проис中 और नमबर है, वो सारे क्या होते हैं? होते हैं, तो क्या है कि all non zero digits are significant, सारे हमारे पास non zero digits significant figures होते हैं, तो जिससे हमारे पास है, तो यह सारे क्या है? जिससे 1, 2, 3, 4, इसमें कितने हैं, सब इन digits को count करना है, तो यह 1, 2, 3, 4, होते हैं, तो 3 बस घांड है, तो क्या है, 6 , 4, 5, 6, तो total significant figures होते हैं, जिसमें सन्लिक्नत तो ? क्या सरिक्न रिक Krयोंत च 언제 कोई है तो हमें, तो क्या count करना है है, वह सारे नांट 0 है, जिसमें जिरो नहीं है, जिसमें 0 नहीं है बाकि सारे तो non-zero है उन सब digits को क्या बढ़ना है count करना है तो तुछी क्या बनना हैंगे significant figures बनेगे इसमें कितने है significant figures से पास पाल है यह उसमें कितने 6 है उसके बाद है the zeros between two non-zero digits zeros between two non-zero digits are significance जिरो लाइक कर रहा है इसके दर्मान between two non-zero digits के तो उसे हम क्या बते है significant figures करते हैं तो all zeros between two non-zero digits are significant जैसे यह two क्या है एक non-zero यह दूसरा भी दूसरा जो nine यह क्या है non-zero तो two or nine के दर्मान जो भी zero आ रहे हैं यह भी क्या कहलेंगे significant कहलेंगे तो इस दो यह zero यह count है significant में और एक यह non-zero एक यह non-zero तो total कितने बनेगे चार और कितने बनेगे हमारे पास four significant figures बनेगे इस तरके से यह जो है zero in non-zero digits के दर्मान आ रहे है यह zero two क्यांट करेंगे और सारे यह non-zero digits के आए लेकिन जीरो उनके दर्मान आ रहे है उसको भी क्या गड़ना है काउंट करना है यह जीरो उनके दर्मान आ रहे है उसको भी काउंट करना है तो total कितने मेंगे सारे non-zero तो काउंट करना है लेकिन zero उनके दर्मान आ रहे है उसको भी क्या गड़ना है काउंट करना है तो यह one two three four five six seven total total कितने है हमारे पास significant figures silent है अब इसमें बले हमारे पास decimal गड़ेट गए है तो इसमें कितने मैंनेंगे एक डो तीन चार पांच तो यह नाजिरो यह भी क्या है नाजिरो इनके दर्मान यह क्या रहे है जीरो जारे तो इसको भी हमके आगर में काउंट करनेंगे इस्तास इसतर है यह 2,0002 उनके दर्मान इसको करना है तो इसे क्लाई सहिए तो सारे significant है उसके बाद रूल नमबर त्री चाहे रूल नमबर त्री if there is no decimal point कि जब हमारे पास decimal point नहीं है are zeros to the right most non-zero जैसे हैं देखें कि कोई भी हमारे पास decimal अगर use नहीं किया गया है तो हमें देखना है कि जो non-zero most right नहीं है जैसे यह साइरम देखना है यह non-zero है साइर में इस non-zero के जो भी right में zero जाएंगे वो क्या होंगे not से देखें देखें if there is a low decimal point are zeros to the right of the right most non-zero यह right most non-zero यह क्यों साइर right most non-zero के right side आ जाएंगे यह right side आ जाएंगे जिरो यह जो सैट में यह क्या कर लाएगा right most right most non-zero digit कर लाएगा उस right most non-zero digit के right side आ जाएंगे जीओ यह वगर है कि यह वाल है इस right most non-zero digit के right side जो जीओ आएंगे उनको जो है significant count नहीं करेंगे तो यह पिलूं जो है हमारे पास significance नहीं है significant figures कर जाएंगे एक उसके वाल है 2-0-1 यह क्यों क्यों count करेंगे कि यह दो non-zero digits के तर्मान आ रहा है इसको क्या-क्या count किया तो यह एक यह दो यह तीन significant बनेंगे तो कितने हमने किया rule तीर rule किये number one सारे non-zero digits are significant number second हमने क्या क्या गया second यह क्या कि zeros between non-zero digits are significant third rule में क्या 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 कि अगर हमारे पास decimal point नहीं है तो जो right most non-zero digits रहे उसके right side पे जो भी हमारे पास zero's हमें वो क्या है significant नहीं होते हैं तो यह तीन rule किये चौथा जो आपने करने हैं उसके बाद रूल no.4 रूल no.4 यह करा है कि all zeros to the left of an express decimal point and to the right of a non-zero digits or significant rule no.4 यह करा है कि जब हमारे पास decimal point को हम use कर रहे हैं जब decimal point है हमारे पास तो decimal point के left side जो भी zero है जो भी zero होंगे उनको हम क्या है करें तो rule no.4 क्या है कि जब हमारे पास decimal point यूज हो रहा है और उस decimal point के left side जितने भी zero है और जो non zero digit है उसके right side पे decimal point के left side जो और non zero digit के right side जो भी zero होंगे उनको हम क्या करेंगे तो यह decimal point है इसके left side पे कितने zero है एक जो तीन जो और यह non zero digit के right side हो और decimal के left side हो वह सारे जो zero zero जो भी आप क्या करेंगे तो एक जो तीन चार्स मतने से इतने तिकर होए माने थे फॉड़ तो दिन जो और गांच करेंगे तो और यह को को किए जो पॉड़ की आपके तो दो नन जो जो पो पर प्लाइगे वह क्या करेंगे तो चार्स पांच एपर आप तो हिच्छ भी यह साथ है। इसके बादर रूल नूम्बर फाइड, आज सीडू तो राइट आपका डेसिमल क्या पॉइंट नाट सेकें नहीं। तो आज सीडू आपका गएड़ाख देसिमल के राइट साइड पे और नाट सेकें नहीं। तो आज zeros to the right of a decimal point but to the left of a non-zero digit और नाट से नहीं हैं provided there is only a zero to the left of a decimal decimal के पात जो एक ही zero decimal के जो है left पे decimal के left पे जो है एक ही zero और decimal के right side पे जितने भी zero है और जो left most non-zero इसको आप क्या रहे सकते हैं left most non-zero digit left most non-zero digit के left पे left most non-zero digit जिसके left में जितने भी zeros हैं उनको आप क्या करेंगे count नहीं करेंगी तो इसको कितने मैं जो तीजिए जिसरु तीन सीखने हैं similarity इसके लिए एक दो ये तो count नहीं करने zero क्योंकि ये non-zero digit के किस साइड आ रहे हैं left side पर आ रहे हैं तो इसको और decimal के किस साइड है राइट साइड decimal के right side और non-zero digit के left side पे तो count नहीं करेंगे तो simple एक लो इंचार पांच है किसे बादे इसमें यह रूल हमने किया है for rule में क्या जाए decimal के left side पे और non-zero digit के right side पे यह तो जाए तो दो यह दो चार एक पांच तो इसमें इत्में समिध्स मों बहते है okay कि इसमें एक जिरो काऑंट करना ने जी जीन जिरो काउंट ने तो इसमें सहाट की ने कंदे पाहए बाइ